रात की नीन भला किसे पसंद नहीं होती, दिन भर की ठाकान के बाद जब आप बिस्तर पर जाते हैं तो इससे बहतर सुकुन कुछ और नहीं हो सकता। क्या होगा कि अगर आप रात को सोएं और सुवह उठकर त्वचा पर ऐसे हैनी या खुजली होने लगे और लाल निसान दिखाई दें ये खटमल काटने के कारण हो सकते हैं। एक बार अगर बिस्तर पर खटमल हो जाएं तो उनसे चुटकारा पाना मुस्किल हो जाता है। लेकिन ज़्यादा असरदार साबित नहीं होती हैं। एसी जगह पर साफ करना है जहां से खटमल दो बारा घर में बापस ना सकें। लेकिन पुदीना भी खटमल से चुटकारा दिलान में रविंग एलकोहल का इस्तमाल भी काफी फायदमन सिध हो सकता है। इसलिए सबसे पहले एक इस्प्रे की बोतल में रविंग एलकोहल डालें फिर खटमल वाली जगह पर उसे इस्प्रे करें। जब तक खटमल जड़ से खटम न हो जाएं आप ऐसा रोजा न करें। दरसल खटमल या उनके आसपास की जगह पर एलकोहल डालने से खटमल सेल्स खटम होने लगते हैं। जिस करण वो जल्दी मर जाते हैं। सुनने में भले ही आपको अजीब लगे लेकिन पुदीना भी खटमल से चुटकार दिलाने में कारगर साबिस हो सकता है। दरसल ऐसे बहुत से कीले होते हैं जिने पुदीने की गंद बरदास नहीं होती और वो इनके संपर्ग में आने से मरने लगते हैं। खटमल भी इनी कीलों में से एक है। बस इसके लिए आप पुदीने की पत्तियों को पीस कर वहाँ डालें जहां खटमल आते हैं। ऐसा करने से कुछ ही दुनों में खटमल मर जाएंगे। नमबर फॉर नीम का तेल दिखाएगा अपना कमाल। नीम का तेल भी खटमल से निजात दिलाने में मदद कर सकता है क्योंकि इसमें एंटी वेक्टियर गुण मोजुद होते हैं। इसलिए आप दो बड़े चमत नीम का तेल, एक कप पानी और आधा छोड़ी चमत डिटरजन पाउडर को एक कटोरी में डालकर अच्छे से मिला लें। फिर इस मिस्रन को आप इस्प्री की बोतल में भरकर खटमल वाली जगह पर छड़काप करें। जब तक खटमल जड़ से खटम न हो जाए तब तक रोजान इस प्रिक्रिदा को दोराएं। तो दोस्तों ये थी कुछ ऐसे घरेलू उपाय जिनने अपना कर आप खटमल को जड़ से खटम कर सकते हैं। तो ये घरेलू उपाय आपको कैसे लेगे नीचे कमेंट करके हमें ज़रू बताना। और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो को लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रू करें। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए अपना खयाल लगें। जैही जै भारत।